नमस्कार, सबसे बड़ा सवाल देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। Arvind Kejriwal ने अपने जेल जाने की भविष्यवाणी कर दी है। Kejriwal गिरफ्तारी के डर से ईडी के सामने अब तक पेश तो नहीं हुए हैं, मामला कोर्ट भी पहुंच गया है, पर कानूनी लड़ाई में फंसे Kejriwal अब अपना गुस्सा कैमरे के सामने निकाल रहे हैं। Arvind Kejriwal ने कहा है कि ईडी अब केंद्र सरकार का एक नया हथियार बन गया है। अब तक किसी व्यक्ति पर दोष साबित होने के बाद ही उसे जेल भेजा जाता था, लेकिन अब बीजेपी फैसला करती है कि किसे जेल भेजना है, किस व्यक्ति पर कौन सा केस लगाना है, ये सब अब बीजेपी ही तय कर रही है। Kejriwal ने कहा कि झारखंड के पूर्व सीएम हेमंत सोरेन को तब जेल में डाल दिया गया है जब केस शुरू भी नहीं हुआ। Kejriwal ने कहा कि कल वो मुझे भी जेल में डाल सकते हैं। इसके साथ ही Kejriwal ने मोदी सरकार के खिलाफ बरसते हुए आरोप लगाया कि वो सभी केंद्रीय एजेंसियों को उनके खिलाफ इस तरह उतार रही है जैसे कि वो सबसे बड़े आतंकवादी हो। तो आज Kejriwal की इन बड़ी-बड़ी बातों पर ही चर्चा करेंगे। मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका। क्यों इतना ज्यादा बौखला रहे हैं Kejriwal?
धन्यवाद। देखिए, मैं बार बार कहता हूं, ये हिंदुस्तान की राजनीति के नटवर लाल हैं। अब कैमरे पे कुछ, नेताओं के बीच कुछ, मीटिंग में कुछ और अंदर खाने कुछ और। कई लेवल पे इनका काम चलता है, ऐसे नहीं पूरी दिल्ली को टोपी पहना रखा है आम आदमी का। अब जो Aam Aadmi Party के सूत्र हैं वो बता रहे हैं कि Kejriwal नया मुख्यमंत्री ढूंढ रहा है। हेमंत सोरेन का नाम याद किया ना आज,
जी,
तो हेमंत सोरेन ने भी व्यवस्था कर ली थी, दो दो समर्थन पत्र अपनी पत्नी के नाम कि मैं जेल जाऊंगा, मेरी पत्नी बन जाएगी मुख्यमंत्री, और एक चंपई सोरेन के नाम।
एक चंपई सोरेन।
ये दो तरह के समर्थन पत्र उसने लिए थे। He was testing the water कि कितना क्या है नहीं है। कल्पना सोरेन का नाम सामने आया, घर में बवाल हो गया। भाभी जो है वो नाराज हो गई, बोले परिवार से बनाना मुझको बनाओ, चौदह साल से मैं विधायक हूं, ये बाहर से जो आई है शादी करके वो उसको क्यों करने दिया जाए। तो विद्रोह का डर, तो चंपई सोरेन को बना दिया। Kejriwal भी वही सोच रहे हैं, क्योंकि अब तो बचना मुश्किल है, बचना एकदम ही मुश्किल है।
जी जी।
क्योंकि अभी हाईकोर्ट ने बेल रिजेक्ट कर दिया बहुत बहस के बाद। सिर्फ बेल रिजेक्ट नहीं किया संजय सिंह का, मनीष सिसोदिया का भी हो चुका है। बेल रिजेक्ट नहीं हुआ सिर्फ, जो ऑर्डर आया उसके बत्तीसवें पॉइंट पे हाईकोर्ट के जजमेंट में लिखा हुआ है कि प्राइमा फेसी यही लग रहा है कि ये जो नई पॉलिसी बनाई गई वो शराब माफियाओं को फायदा पहुंचाने के लिए, और इस नई पॉलिसी बनाने में संजय सिंह का रोल है।
हम्म।
संजय सिंह का नाम हटाइए, Kejriwal का नाम डालिए, यही जजमेंट आएगा, बेल नहीं मिलेगा। क्यों? फिर इस केस में अगर कोर्ट ये कह रहा है अपने जजमेंट में कि प्राइमा फेसी यही लग रहा है कि ये जो नई पॉलिसी बनाई गई to suit certain accused, accused कौन? शराब माफिया वाले जो लोग जेल के अंदर हैं, उनको फायदा पहुंचाने के लिए ये नई नीति बनाई गई। कारण एक, और नंबर दो कि संजय सिंह का इस कानून को बनाने में इन्वॉल्वमेंट है। तो ये लॉजिक, ये कारण Kejriwal पे भी अप्लाई होगा। क्यों अप्लाई होगा? वो इसलिए अप्लाई होगा क्योंकि ऑलरेडी सरकारी गवाह जो एक्साइज सेक्रेटरी था सी अरविंद, उसने ईडी के सामने ये बयान दिया हुआ है 164 के तहत कि ये जो नई पॉलिसी बनाई गई ये कागज Kejriwal ने हमें दिया था, कहा कि ये ले जाओ और इसी पे कानून बनेगा। अब यहां बात आई संजय सिंह के केस में कि दो करोड़ रुपया दिया गया, ये अरोड़ा ने बताया। जज साहब ने क्या लिखा, जजमेंट में क्या लिखा हुआ है कि एट दिस पॉइंट इस पे डिस्प्यूट नहीं किया जा सकता कि दो करोड़ रुपए सर्वेश तिवारी को दिया गया, संजय सिंह के घर में दिया गया, और यह बयान अरोरा ने मजिस्ट्रेट के सामने 164 में दिया। तो ये बयान सी अरविंद का इसी लॉजिक से वो भी जाएगा। तो अभी जितना दिन तक संजय सिंह जेल में रहा, छह सात महीने हो गए, हाईकोर्ट से नहीं मिला मिली राहत, तो Kejriwal भी वही छह सात महीने लगाएंगे, नहीं मिलेगी राहत, इधर हो जाएगा चुनाव।
तो क्या प्लानिंग चल रही है, किसे सीएम बनाने की?
अब इसको ये बोला भाई लीगल टीम देखेगी, ये करेगी वो करेगी।
अब सत्रह तारीख को rouse avenue court ने कह दिया कि भैया आपको जाना होगा, आना होगा, और वहां कोर्ट कहती कि भाई सीधे जाकर के मिलो ईडी से और गिरफ्तारी हो जाती है, तब तो अगला माने सितंबर अक्टूबर तक तो वो निकलेंगे नहीं है। तो संजय सिंह के केस में और मनीष सिसोदिया के केस से साफ साफ नजर आ रहा है। और यह भी कहा गया संजय सिंह की तरफ से कि देखिए ये जो अरोड़ा है, दिनेश अरोड़ा, जिसने ये बयान दिया ये तो खुद अक्यूज्ड है, इसकी बात को क्यों मानते हैं आप? तो दिनेश अरोड़ा की तरफ से कहा गया कि देखिए हमें गुंडागर्दी की जा रही थी मेरे साथ, ये Kejriwal का जो कम्युनिकेशन इंचार्ज है विजय नायर, उसने मुझे लंदन में धमकाया था कि खबरदार तुमने मनीष सिसोदिया का नाम लिया, खबरदार तुमने संजय सिंह का नाम लिया, अगर तुमने ऐसा काम किया तो अच्छा नहीं होगा। इसलिए मैं डर गया था, तो शुरुआत में मैंने नहीं बताया। जब ये लोग जेल चले गए तब हमारा कॉन्फिडेंस आ गया, मैंने नाम बता दिया। तो कहने का मतलब ये है कि जो विटनेसेस हैं, जो ईडी के सामने जो विटनेस जो गवाही दे रहे हैं, जो बातें वो कह रहे हैं, कोर्ट उन्हें एट this point सही मान रहा है। तो Kejriwal के लिए तो रास्ते बंद हो गए। ये एप्लीकेशन मनीष सिसोदिया के साथ भी हुआ, ये दलीलें हाईकोर्ट ने संजय सिंह के बेल रिजेक्शन में भी यही दिया, तो Kejriwal के साथ भी यही होगा। तो Kejriwal क्या करेंगे? तो पहले तो इसने पूरी तैयारी कर ली थी कि जनता में जाओ, पूछो कि जेल से ही चलाएंगे। बताइए कितनी बेशर्मी बात है।
कह रहे थे कि 95% लोग
95 परसेंट 95 परसेंट वोट मिलता है उसको, सन की तानाशाह नॉर्थ कोरिया वाले को 95 परसेंट वोट मिलता है। डेमोक्रेसी में 95 परसेंट वोट नहीं मिलता, इतनी तो वोट तुम पाते भी नहीं हो। कहां सर्वे किया, क्या इसका वैलिडिटी है, लोकस स्टैंडाई क्या है? कोर्ट के सामने ये हवा उड़ जाएगा। अब इसको मालूम है कि अगर मैं जैसे ही जेल गया और इस्तीफा नहीं दिया तो केंद्र सरकार यहां पे लगा देगी राष्ट्रपति शासन बड़ी आसानी से, कि जेल से आप ऑपरेट नहीं कर सकते, ये सरकार नहीं चल सकती।
जी,
ये चीफ सेक्रेटरी और सारे लोग कहेंगे भाई जेल जाकर के मैं फाइल पे साइन नहीं करवाऊंगा, कैबिनेट मीटिंग जेल के अंदर नहीं हो सकता, और कोई पीआईएल डाल देगा तो सुप्रीम कोर्ट फौरन कह देगा कि भाई इस्तीफा दो, मतलब आपको दूसरा चीफ मिनिस्टर लाना होगा। तो ये तय हो रहा है उसी फॉर्मूले पे हेमंत सोरेन की तरह पहले पत्नी का नाम और दूसरा किसी और का नाम। अगर इसमें विद्रोह हुआ, इसमें किरकिरी हुई, सब कुछ हुआ, तो कोई और बनेगा। और वो कौन हो सकता है?
क्योंकि दिक्कत यह है कि साल भर अगर ये जेल में रहा और साल भर कोई दूसरा व्यक्ति यहाँ पे चीफ मिनिस्टर रहा तो ऐसा भी हो सकता है ये राजनीति है।
तो सुनीता Kejriwal अगर नहीं होंगी तो दूसरा कौन है?
और दूसरा अगर होगा, जो भी होगा वो तो वो Kejriwal ही करेगा। लेकिन मैं ये कह रहा हूं कि साल भर कोई व्यक्ति चीफ मिनिस्टर दिल्ली का बना रहेगा तो Kejriwal जब जेल से निकलेंगे तो उनके हाथ में न चीफ मिनिस्टर की कुर्सी होगी और ना ही पार्टी की अध्यक्षता होगी, क्योंकि तब तक चुनाव भी हो जाएंगे, यहां नया अध्यक्ष भी बन जाएगा, सब कुछ उसके हाथ से चला जाएगा।
हम्म। चला जाएगा।
फिर आप फ्री हो जाएंगे, फिर से भ्रष्टाचार के खिलाफ, जन स्वराज के खिलाफ, है ना, जन लोकपाल के खिलाफ है आंदोलन फिर कीजिएगा रामलीला मैदान में, फिर आप जंतर मंतर में आंदोलन करने के लिए आप फ्री हो जाएंगे।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद सर बातचीत के लिए।
धन्यवाद।
तो दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal ने द्वारिका में स्कूल की नई बिल्डिंग के शिलान्यास कार्यक्रम में शिरकत की। कार्यक्रम के दौरान जहां उन्होंने अपनी सरकार के काम को गिनाए, तो वहीं ईडी द्वारा चल रही जांच के सिलसिले में बीजेपी पर भी हमला बोला। पर Kejriwal क्यों बौखला रहे हैं, क्या प्लानिंग चल रही है, किसे सीएम बनाने की बात चल रही है, ये आप अच्छे से समझ गए होंगे। इस पर आप अपनी राय कमेंट कर लिखें। देखते रहिए capital TV. नमस्कार।